My dear friends, this is Shrikant Singh welcomes you at my YouTube channel Improenglish. आज मैं आपके सामने उपस्थित हूँ लेटर B से स्टार्ट होने वाले सभी इडियम्स के साथ, जो कि एसपी बख्शी साहब की बुक से लिया गया है। इसके पहले मैं ए लेटर से स्टार्ट होने वाले सभी इडियम्स को दिखा चुका हूं, आपको बता चुका हूं, तो आज B पर करने जा रहा हूं। और मज़ेदार बात यह है कि मैं इसके सभी ट्रिक्स भी आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जल्द से जल्द इसको याद कर सकते हैं। तो बिना देर किए मेरी वीडियो पे अंत तक बने रहिए। और हाँ, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon, that's why मेरे द्वारा अपलोड किए गए प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके और आप उसे वॉच करके अपनी नॉलेज को और बढ़ाने में हेल्प कर सके। So let's start. By hook और बाय क्रुक, किसी भी तरीके से, इसका मतलब होता है कैसे भी, किसी भी तरीके से। बाय वन मीन्स और अनदर, किसी भी तरीके से कैसे भी कुछ चीज हासिल कर लेना, उसको बोलते हो बाय हुक और by crook. He is determined to obtain first division in his class by hook और बाय क्रुक। रहे कि वह एकदम से डिटरमाइंड है, संकल्पित है क्लास में पहले पोजीशन पे आने के लिए, और इसके लिए वह कुछ भी करने को तैयार है, कोई भी तरीका अडॉप्ट करने को तैयार है कि वह कैसे भी सफलता हासिल करे, कोई भी तरीका हो। Bear the brunt of, to bear the main shock of, कह रहे हैं कि मुख्य शॉक जो होती है, एक धक्का लगता है किसी बात का, उस चीज को सहन करना। बियर the Brunt of का मतलब होता है किसी शॉक को सहन करना। The poor have to bear the brunt of increasing prices, कह रहे हैं कि जो पुअर होते हैं, गरीब लोग होते हैं, वो बढ़ती हुई प्राइसेस के शॉक को सहन करना होता है उन्हें। नेक्स्ट देखते हैं बेल the cat. प्रश्न ये किया जा रहा है कि बेल the cat यानी कहते हैं ना कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, तो वही चीज है bell the cat. To take first step at personal risk, अपने खुद के रिस्क पर पहला कदम उठाना, यानी कि कोई भी काम करना उसमें लीड करना, आगे बढ़ के कौन आने वाला है। Many people can boast of their bravery but very few can bell the cat. कहें बहुत से लोग अपनी बोस्ट करते हैं कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, लेकिन जब समय आता है तो आगे बढ़कर सामना करने के लिए बहुत कम लोग तैयार होते हैं। बिड डेफियंस, टू इग्नोर करना। बिड डेफियंस का मतलब होता है इग्नोर कर देना। Rohan bade defiance to his father's wish of becoming a doctor and instead became an engineer. कह रहे हैं कि रोहन जो अपने पिता के डॉक्टर बनने का जो विश थी उसको इग्नोर करके इंजीनियर बना। ब्लो वंस ट्रम्पेट, सेखी बघारना। सेखी बघारना का मतलब होता है अपनी बात को, अपने आप की प्रशंसा करना, अपने आप को अधिक उच्च दिखाना या अपने विषय में खूब बढ़ चढ़ के बोलना। No one likes to talk to those who are always blowing their own trumpet. कह रहे हैं कि कोई भी, नो वन लाइक, कोई भी पसंद नहीं करता ऐसे लोगों को जो सिर्फ अपने विषय में बोलते रहते हैं या अपनी सेखी बघारते हैं। नेक्स्ट है Bear the news, कह रहे हैं to give bad news. Bear the news का मतलब होता है गलत, यानी कि बैड न्यूज देना, गलत नहीं खराब सूचना देना। He broke the news of her husband's death very gently so as to lessen the intensity of the shock. कह रहे हैं कि उसने उसके हस्बैंड की मृत्यु की सूचना, जो कि एक बैड न्यूज कही जाएगी, मृत्यु की सूचना इस तरीके से दिया ताकि वह जो उसको शॉक लगे उसकी गहनता, उसकी इंटेंसिटी थोड़ी कम हो जाए। Burn a hole in one's pocket, पैसे को बहुत तेजी से खर्च करना। Burn a hole in one's pocket, यहाँ मीनिंग आप देखिए, बर्न अ होल का मतलब होता है एक होल बना देना, कैसे, जला कर बना देना, इन वंस पॉकेट। और आपको ये पता है कि जब किसी के पॉकेट में थोड़ी सी जलने की वजह से छेद होती है तो धीरे धीरे बढ़ जाती है, तो इसलिए कहा जा रहा है कि पैसा तेजी से खर्च होना। Money given to a spendthrift only burns a hole in his pocket. कह रहे हैं कि पैसे को बहुत तेजी से खर्च करना केवल फालतू का खर्च है उसके लिए। Bury the hatchet, bury the hatchet to make peace, शांति स्थापित करना। कहा जाता है ना, जैसे इंडिया चाइना के बीच, इंडिया पाकिस्तान के बीच युद्ध शुरू हो जाता है, एक कोल्ड वार चल रहा है, तो यदि ये अपने बीच के झगड़े को दफना दे, बरी the hatchet, hatchet का मतलब स्पेशली होता है एक बैग, बैग और बरी का मतलब होता है दफनाना, तो बरी the hatchet का मतलब बैग को जमीन के अंदर गाड़ देना, दबा देना। इसका मतलब यह है कि झगड़े का जो सोच है उसको हटा देना, जिसकी वजह से शांति आ जाए। Beside oneself to feel excessively, किसी के लिए बहुत ज्यादा फील करना। बिसाइड वन सेल्फ का मतलब होता है किसी के बगल, सेंस यहाँ दे रहा है वन सेल्फ बिसाइड, अपने खुद के बगल, तो मतलब यहाँ पे कह रहा है कि अपने को छोड़कर किसी और के लिए बहुत ज्यादा फील करना। Due to the accidental death of his wife he was beside himself, अपने मृत पत्नी के एक्सीडेंट होने की वजह से मृत्यु हो जाने पर वह बहुत ज्यादा दुखी था। Bad blood, bitter relation, bad blood का मतलब होता है, नाम से ही देख रहे हैं कि जिसका खून ही खराब हो, बैड ब्लड नाम से देख सकते हैं आप। बिटर रिलेशन यानी कि खराब संबंध। The riots have created bad blood between the two communities in India. कह रहे हैं कि जो दंगे होते हैं, जो दंगे कराने वाले होते हैं, वो भारत के दो कम्युनिटी के बीच झगड़े लगा देते हैं, उनके रिश्ते खराब कर देते हैं। Black and blue to beat mercilessly, किसी को बुरी तरह से पीटना, मारना। The thief was beaten black and blue by the police, police के द्वारा जो चोर था बहुत बुरी तरीके से पीटा गया या मारा गया। नेक्स्ट देखते हैं बीट अबाउट the बस, फालतू का प्रयास करना। To talk in a round about manner, यानी कि फालतू की बकवास करना जिसका कोई अर्थ ना हो। We should always come to the point and should not beat about the bush. कहा जा रहा है कि हमें हमेशा पॉइंट पर बात करनी चाहिए, फालतू की बकवास नहीं करनी चाहिए, हमें अपनी बात को घुमा फिरा के इधर उधर नहीं ले जाना चाहिए। Beat the air to make useless effort, beat the air का मतलब होता है हवा को पीटना। अब हवा को पीटना it's possible not, तो हवा को पीटा नहीं जा सकता। तो टू मेक यूजलेस एफर्ट यानी कि व्यर्थ का प्रयास करना, आपका प्रयास यूजलेस होगा। तो some speakers merely beat the air in speech while preaching, कर रहे हैं कि कुछ स्पीकर केवल हवा को पीटते हैं यानी कि व्यर्थ का प्रयास करते हैं, उसका कोई उद्देश्य नहीं होता। Build castle in the air, अब हवा में घर बनाना, कैसल का मतलब यहाँ पे एक झोपड़ी होता है, हट होता है।
तो बिल्ड कैसल का मतलब हवा में घर बनाना। अब हवा में घर बनाने का मतलब it's a day dream, केवल कल्पना करना हो सकता है, हवा में घर नहीं बन सकता, उसके लिए एक बेस चाहिए। तो यहाँ है विजनरी स्कीम्स। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। प्लीज आप मेरे चैनल पे अंत तक बने रहिए और इसका आनंद उठाइए। Many people who live in dreams build castle in the air and do not succeed in life. यानी बहुत से लोग जो स्वप्न में खोए रहते हैं, केवल एक विजनरी स्कीम्स बनाते हैं, वो जीवन में कभी सफल नहीं होते। ब्रेक the ice, चुप्पी तोड़ देना, यानी कि लंबे समय के बाद बोल देना। To speak first after prolonged silence, लंबे समय के साइलेंस के बाद बोल देना, बता देना। In the meeting Rajesh broke the ice and suggested the plan to solve the problem. करें मीटिंग में राजेश जो है, यहाँ पे एक व्यक्ति का नाम राजेश है, जिसने अपने मौन को तोड़ा और प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका बताया। Bring to book, to punish, to call to account, किसी को पनिश करना। ब्रिंग the book का मतलब होता है किसी को, ब्रिंग टू बुक का मतलब होता है किसी को पनिश करना। The manager was brought to book for his negligence. Manager जो था अपने निग्लिजेंस के लिए फटकार सुना, डांट सुना, उसे पनिश मिली। Breath once lost, to die. Breath once lost का मतलब होता है अपनी अंतिम सांस लेना। तो अंतिम सांस लेने का मतलब होता है कि मरने वाला। तो he breathed his last in the prime of his time. Prime of his time का मतलब जब उसके जीवन का एकदम अच्छा समय चल रहा था तो उसने अपने जीवन, उसके जीवन का अंत हो गया, यानी कि वो अपनी अंतिम सांस ले लिया। Back stairs influence, back stairs, stairs में सीढ़ी होता है, इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव, यानी कि पीछे का प्रभाव। तो तात्पर्य क्या हुआ कि किसी गलत तरीके से कोई काम करना, बाई अनफेयर मीन्स कोई गलत तरीका। These days many persons are given good post through back stair. Bird's eye view, concise view. We had a bird's eye view of the whole fair from the top of a giant wheel. यहाँ पे कहा जा रहा है कि बर्ड्स आई का मतलब होता है बहुत संक्षिप्त में देखना, कंसाइज व्यू मतलब ब्रीफ में देखना, किसी चीज पर ब्रीफ में नजर रखना। अब यहाँ पे कहा रहा है पूरे फेयर में, होल the fair मतलब जो मेला लगा हुआ है वहां पे जो एक जाइंट व्हील है वहां से खड़े होकर पूरे मेले पे नजर रखना, it's not possible, that's why it is called concise view. Bolt from the blue, sudden or unexpected shock. एक अचानक कोई शॉक लग जाए, ऐसी कोई बात हो जाए तो उसको कहते हैं bolt from the blue. The news of her husband's death in the air crash came to her as a bolt from the blue. उसके पति का एयर क्रैश में एक्सीडेंट के द्वारा मृत्यु होना उसके लिए एक अनएक्सपेक्टेड शॉक था। Burn one's boats, point of no return, कह रहे हैं कि लौटने का कोई बिंदु न छूटना। बर्न वंस बोट का मतलब स्वाभाविक है, आप समुद्र में जाइए और अपनी नाव को जला दीजिए, यानी कि आपकी नाव टूट जाए, बिखर जाए, तो आपके बचने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो we had burnt our boats by declaring that we are not going to sign CTBT। कह रहे हैं कि हम CTBT पर साइन न करने का निर्णय लेकर अपने बोट्स को, यानी कि वापस लौटने का जो पॉइंट था, बिंदु था, वो भी हम बंद कर दिए, यानी कह सकते हैं कि रास्ता बंद कर देना। बाय the by का मतलब था by the way, by the by what is your age, जैसे कहते हैं ना कि अच्छा ठीक है सब कुछ, अपना एज बताइए, तो that is the things. Be up to, to be equal to, किसी के समान होना। He is up to all the tricks of the trade to grind his own axe. Grind his own axe ये अपने आप में भी एक है, ये जी वाले पोर्शन में हम देखेंगे। ग्रिंड his own x का मतलब होता है अपनी कुल्हाड़ी अपने हाथ।
तो he is up to all the tricks of the trade. Bated breath, bated breath का मतलब होता है चिंता में, एक्सपेक्टेंसी में, आशा करते हुए जो चिंता होती है ना, that is. जैसे जब क्रिकेट होता रहता है, कोई मैच होती रहती है, जैसे यहाँ पे दिया भी होगा, तो the fate of the match hung in balance and everybody waited for the result with bated breath. Means क्या हुआ, जैसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच मैच हो रहा हो तो वहां पे इंडिया के लोग जो होते हैं और ऐसे स्थान पे अगर मैच रुका हो कि एक गेंद में 3 रन चाहिए, 2 रन चाहिए, तो उनकी सांसें, उनकी चिंता एकदम बढ़ी रहती है, सांसें बढ़ी रहती है। तो that is called, वो जो एंजाइटी होता है इस आशा के साथ, that is called bated breath. Bandy words, bandy words, to wrangle, to argue. Obedient children don't bandy words with their parents when they are advised. करें कि जो ओबीडिएंट बच्चे होते हैं वो अपने पेरेंट्स से कभी भी बहस नहीं करते। बी इन वंस बोनेट, अपने खुद के बोनेट में होना, यानी कि अपनी लिमिटेशंस में होना, अपने में ही डिस्टर्ब रहना, बिजी रहना। She seems to have a bee in her bonnet because she is always finding faults with others. वह अपने में ही खोई रहती है, अपने विषय में सोचती रहती है, इसलिए वह दूसरों में हमेशा कुछ ना कुछ गलतियां ढूंढती है। Bite the dust, to be defeated, हार जाना। Pakistan had to bite the dust in the final of the World Cup. World Cup के फाइनल में पाकिस्तान हार गया। Blue stocking, educated but pedantic lady. कहें कि शिक्षित हो लेकिन उसका व्यवहार कुशल ना हो, यानी कि उसका व्यवहार अच्छा ना हो। तो nobody likes to mix with her because she is a blue stocking. कहें कोई भी उसके साथ मिक्स करना नहीं चाहता, यानी कि उसके साथ कोई रहना नहीं चाहता, क्योंकि वह एक ब्लू स्टॉकिंग टाइप की वुमन है। बुक वार्म, बुक वार्म का मतलब होता है जिसको बोलते हैं किताबी कीड़ा। It means a person who is not very social, जो बहुत सोशल नहीं हो, अपने में ही व्यस्त रहता है, अपने ही कामों में व्यस्त रहे, हमेशा अपने किताबों में पढ़ने में, अपने काम में व्यस्त रहे, तो उसको बुकवार्म बोलते हैं। Bring down the house, receive applause, कहें कि बहुत ज्यादा प्रशंसा पाना, उसको बोलते हैं ब्रिंग डाउन the house. कहें कि दो यद्यपि it was his maiden speech. Maiden speech का मतलब ये अपने आप में यहाँ पर भी एक इडियम्स ही है, यानी कि प्रथम भाषण, प्रथम भाषण या प्रथम स्पीच, जो भी आप कर सकते हैं। तो he brought down the house because of his oratory skill, अपने बोलने की कला की वजह से वह सभी का ध्यान अपनी तरफ खींचा और अप्लॉज पाया। ब्रोबिट टू बुली, गुंडा बनना, बदमाशी करना। The president of the college, college का जो प्रेसिडेंट होता है, president union, always try to browbeat the students who oppose to him. करें जो स्कूल के या कॉलेज के प्रेसिडेंट होते हैं तो वो अक्सर उन बच्चों को धमकाते हैं जो उनका विरोध करते हैं। Bad egg, a worthless, bad egg खराब अंडा, इसका मतलब क्या हो, worthless. He comes of a noble family but he himself is a bad egg. करें वो अच्छे परिवार से आता है लेकिन वो खुद अपने आप में एक बैड एग है, यानी कि खराब है। बिसाइड the mark, irrelevant, यानी कि कोई मार्क हो और उसके बिसाइड हो जाना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इरेलीवेंट होना, उससे कोई रिलेशन ना रखना, यानी उससे कोई मिलता जुलता संबंध ना होना। Nobody agreed with him because his arguments were beside the mark. कह रहे हैं कि कोई भी उसकी बात से सहमत नहीं क्योंकि उसका जो आर्गुमेंट था वो बिसाइड the mark यानी इरेलीवेंट था। बर्न वंस फिंगर, अपनी उंगली जलाना। टू गेट इनटू ट्रबल, खुद को परेशानी में डालना। तो those who interfere in the affairs of others often burn their fingers. कह रहे हैं कि जो दूसरे के मामलों में इंटरफियर करते हैं, टांग अड़ाते हैं, तो वह अपनी उंगली खुद जलाते हैं, यानी खुद परेशानी में हो जाते हैं। Brown study, reverie, day dream. Reverie मतलब ख्यालों में डूबा रहना, यानी डे ड्रीम स्वप्न देखना, तो दिन दीवा स्वप्न जिसको हम बोलते हैं, तो डे ड्रीम देखना या रेवरी अपने ख्यालों में डूबे रहना। He could not follow the significance of my offer, he was in a brown study. यानी कि वो अपने ख्यालों में डूबा था, इसलिए वह मेरे द्वारा दिए गए ऑफर के महत्व को नहीं समझ पाया। Bank on, depend on. Bank on का मतलब होता है किसी पर डिपेंड करना। The rich always bank on money to get things done. जो धनी लोग होते हैं हमेशा पैसों पर डिपेंड होते हैं अपनी चीज को पाने के लिए, करने के लिए। Blaze the trail, blaze the trail का मतलब होता है टू स्टार्ट अ मूवमेंट, एक मूवमेंट यानी कि एक आंदोलन शुरू करना या अपनी बात को आगे बढ़ाना। Surendra Nath Banerjee blazed the trail of Indian national movement. करें जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे वो इंडियन नेशनल मूवमेंट के को आगे बढ़ाए, उसके आंदोलन को आगे गए, उसका नेतृत्व किया। Bull in a china shop का मतलब होता है a person who causes damage, जो सिर्फ डैमेज करता है, यानी कि नुकसान करने वाला व्यक्ति। तो most of the leaders of the freedom struggle have proved bulls in a china shop. कह रहे हैं कि जो फ्रीडम का स्ट्रगल था उसमें से बहुत से ऐसे लीडर थे जो केवल डिस्टर्ब करने वाले थे। By the rule of thumb, according to practical experience. By the rule of thumb का मतलब होता है according to the practical experience. It means whatever you achieved in your life, according to that if you are going to do something would be good. In older times business was run by the rule of thumb. करें पुराने समय में एक्सपीरियंस के आधार पर, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पर बिजनेस को चलाया जाता था। Big draw, a huge attraction. करें बिग ड्रॉ का मतलब होता है अपनी तरफ अट्रैक्शन लेना। The match between India and Pakistan is always a big draw. जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच मैच होता है तो अपने आप में यह एक बिग ड्रॉ होता है। It means huge attraction होता है, सभी का ध्यान उस पर लगा रहता है। ब्रोकन रीड, ब्रोकन रीड का मतलब होता है एक सपोर्ट जो बहुत हल्का हो, यानी जो फेल हो जाए, तो सपोर्ट that fail. Read का मतलब आपको पता है कि एक पतला सा प्लांट होता है, अब उसके सहारे, और भी ब्रोकन, वो भी टूटा हुआ हो, तो उसके सहारा अगर लेंगे तो स्वाभाविक है कि उसके सहारे अब खड़े नहीं हो सकते, गिर जाएंगे। तो when he needed help his friend proved a broken reed. जब उसे सहायता की जरूरत थी तो उसके मित्र एक ब्रोकन रीड सिद्ध हुए। By the skin of teeth narrowly. Skin of teeth का मतलब दांत का जो मसूड़े होते हैं, स्किन की बात कर रहा है, तो बड़े नैरो होते हैं, बड़े पतले से होते हैं। तो he escaped death in the accident by the skin of teeth. कह रहे हैं कि वह एक्सीडेंट में मृत्यु से बच गया, एकदम नैरो जिसको हम बोलते हैं बाल बाल बचना। बोन ऑफ कंटेंशन, झगड़े का जड़, cause of quarrel. Since India got independence Kashmir problem has been a bone of contention between India and Pakistan. Kashmir जो है वो बोन ऑफ कंटेंशन है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। Bit piece of one's mind, to scold, डांटा जाना। My father wrote to my brother giving a piece of his mind about his insulting conduct. कह रहे हैं कि मेरे पिता ने मेरे भाई को डांटा, ऐसा कुछ लिखा। बॉर्न विथ सिल्वर स्पून, धनी परिवार में जन्म लेना यानी कि बहुत रिच होना। My friend does not have to worry about spending any amount of money as he is born with a silver spoon in her mouth. कह रहे हैं कि जो मेरा फ्रेंड है वह टेंशन ही नहीं करता पैसा खर्च करने का, क्योंकि वह बड़े धनी परिवार में जन्म लिया है।
Burn candle at both ends, squander, squander मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना, a person who destroy each and everything of his own. कह रहे हैं कि after the death of his father he is burning candle at both ends, अपने पिता की मृत्यु के बाद वह सभी चीजों को बर्बाद करता चला गया। By fits and starts, irregularly, by fits and starts का मतलब होता है फिट होना, स्टार्ट्स होना, यानी कि irregular way. If we study by fits and starts we can never be successful in our exams, यानी कि यदि हम अपनी पढ़ाई को बाय फिट्स कभी आज कभी कल इस तरह से पढ़ेंगे तो हम सफल नहीं होंगे। बाय डिंट ऑफ का मतलब होता है बाय फोर्स, आप किसी चीज पर फोर्स करना। He achieved success in life by dint of hard work, कठोर मेहनत के परिणाम स्वरूप के कारण, बाय डिंट का मतलब के कारण, यानी उसके बल के प्रभाव की वजह से उस जीवन में सफल हो पाया। Blow hot and cold, to speak in favour and against at the same time, do not trust those who blow hot and cold in the same breath. कह रहे हैं कि जो एक बार में अच्छा और बुरा दोनों कहें, जो फेवर में बोले और अगेंस्ट में भी बोले, ऐसे लोगों से सतर्क रहना चाहिए, उन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। बाय एंड बाय मतलब ग्रेजुअली, धीरे धीरे। He is recovering by and by after long illness, लंबी बीमारी के बाद वह धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। ब्लू ब्लड, एरिस्टोक्रेटिक ब्लड, यानी कि अभिजात, यानी कि सभ्य परिवार में जन्म लेना, उसको ब्लू ब्लड बोलते हैं। Though my friend has blue blood yet her conduct is very mean and vulgar. कह रहे हैं कि मेरा जो मित्र है वह अच्छे परिवार में जन्म तो लिया है, लेकिन उसका जो व्यवहार है वह बहुत ही मीन, तुच्छ और वल्गर यानी खराब है, असभ्य है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आज मैंने ये B लेटर से स्टार्ट होने वाले सभी इडियम्स को कवर किया। नेक्स्ट टाइम मैं सी लेटर से स्टार्ट होने वाले सभी इडियम्स को कवर करूंगा। मुझे उम्मीद है मेरे समझाने का तरीका आपको पसंद आया होगा और आप इसकी प्रैक्टिस करिए और अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करिए ताकि आप पूरी तरह से सफल हो जाइए। Thank you.